फेशल के जो मेंन स्टेप्स हैं वो मैं आपको बता रही हूँ लेकिन मैं फिर से कह रही हूँ मैं पहले भी कहती रही हूँ मैं अभी भी कह रही हूँ कि फेशल के किसी स्टेप में ब्लीच नहीं आती और पूरी दुनिया में नहीं आती पूरी दुनिया में कहीं पे भी ब् दर्दी से इस्तमाल किया जाता है और किसी भी तरह का फेशल हो कोई स्किन पॉलिशिंग कह रहा हो उसके अंदर ब्लीच गरी ही होती है और ब्लीच यो है वो हामफुल होती है और वो इस इंस्टेंटली तो आपको लगता है कि आपकी स्किन शायद आपको पहले से अच्छी है लेकिन वो सक लिवाफ करती है बहुत लुक्सां पहुंचाती है तो दो चीज़ा है जिनको आपने ब्लीच और ब्लीच नहीं हो धिजिक में पूरी दुनिया में उप्सित ऑपषे यानि के पूरी दुनिया से खतम हो चुके हुए हैं, इनको तो आपने करना ही नहीं है और या आपके माइंड में भी नहीं होने चाहिए, ठीक है, अचा जी, अब हम आजाते ही कि सबसे पहला स्टेप क्या है, सबसे इस पहला स्टेप होता है, कि आप अपनी स्कें को अनलाइ जिन पर active acne चल रही होती है, कुछ ऐसी skins होती है कि वो mature होती है, कुछ ऐसी होती है जो कि mature और dry होती है, और कुछ dry होती है, mature ना भी हो, तो वो dry skins होती है, ठीक है? हम हर तरह की skin type के उपर facial कर सकते हैं, एक skin type जिसके उपर आपने घर में खुद भी facial ट्राइनी करना, एकनी हो, वो खुद घर में facial ना करें, तो ज्यादा बेतर है, उनके लिए बहुत अच्छा है, बहुत बेतर है कि वो क्लिनिक में, किसी भी क्लिनिक में, जो skin क्लिनिक है, उस पर जाएं और वहां से facial करा ले, खुद से वो लोग facial ना करें, वाकि सब skin types वाले जो हैं वो घर में बैठे बैठे facial कर सकते हैं,